ऐसे तो कोई शिकायत नहीं है मुझे मेरे आज से, मगर कभी कभी बीता हुआ कल जो है ना वो बहुत याद आता है। और ये सब बिल्कुल बकवास की बात है। ऐसा करने से आपका वर्तमान और भविष्य दोनों अंधेरे में रहेगा। तो आपको आज क्या करना है उस पर फोकस करना है, ना कि पास्ट की बात याद कर कर रोना है धोना है, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ये सब बस जो भी लिखा हुआ है ना सब बकवास की बात है। क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए है चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद जो आपको गूगल के प्ले स्टोर पर मिल जाएगा success key ninety eight के नाम से, डाउनलोड करने के बाद आप अपने फोन के ऊपर हर एक एग्जाम का, रेलवे, बैंक, एस एस सी, हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, यानी कि स्पीड टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में। अगर वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाय करते हैं, अभी आपको कम दाम में दिया जा रहा है, तो आने वाले एक साल तक आप आने वाले एक साल तक हर एग्जाम का बीस से बाईस सेट दे सकते हैं, बीस से बाईस सेट, ताकि आप एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि आपकी तैयारी एग्जाम से पहले कैसी है। और आज कवर करेंगे हम सभी सात मई के IMPORTANT QUESTION. तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न हमारे सामने मणिपुर के मणिपुर का एक अनाज है, एक बीज है बोल सकते हो, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है आपका चक हाउ, ठीक है। इसको हाल ही में जी I tag दिया गया है, भौगोलिक संकेत, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग दिया गया है मणिपुर के इस अनाज को। आप यहां पर फोटो में भी देख पा रहे होंगे, यह एक बीज है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में यह बताना है यह किस प्रकार का एक किस्म किस्म का जिसका उपयोग सदियों से मणिपुर में किया जाता है। तो यह जो बीज आपको दिखाई दे रहा ना, यह एक प्रकार का चावल है, ऑप्शन नंबर आपका डी, राइस। और मणिपुर के सी एम कौन है? एन बीरेन सिंह, जो सभी को पता है, क्योंकि मैं डेली ये सब चीज आपको अप टू डेट करवा रहा हूं। और क्लास रोज सुबह में साढ़े चार बजे चलता है। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका इम्फाल। और राज्यपाल कौन है मणिपुर का? तो नजमा हेपतुल्ला जो है वो राज्यपाल है मणिपुर की। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने देशव्यापी तालाबंदी के बाद अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए कृषि उद्यम सुविधा डेस्क शुरू की है? आपको बताना है यह शुरू करने वाला कौन सा राज्य है, तो वो राज्य है आपका त्रिपुरा। और एक बात, आज के डेट में ना या कभी भी भारत का इतिहास है, जो जो राज्य या जो जो स्टेट कृषि के ऊपर ध्यान दिया है, एग्रीकल्चर के ऊपर, वो कभी डूबा नहीं है। क्योंकि आप सभी को पता है भारत का इनकम का सबसे बड़ा जो स्रोत है एक नंबर पर, वो एग्रीकल्चर है। तो किसान के ऊपर ध्यान देना बहुत ज्यादा जरूरी है हर एक राज्य को, हर एक सरकार को, केंद्र सरकार को।
किसान को भगवान मानकर चलना पड़ेगा, ठीक है। और त्रिपुरा के सी एम कौन है? बिप्लब कुमार देव। और राज्यपाल कौन है? रमेश बैस। और कैपिटल तो वो है आपका अगरतला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, National Board for Wild Life ने किस प्राकृतिक रिजर्व के वन क्षेत्र में कोयला खनन की जो है वो अनुमति दे दी है, यानी परमिशन दे दिया गया है National Board for Wild Life के द्वारा, ताकि वहां पर जो है वो कोयला खनन जो है वो शुरू की जा सके। तो कहां पर? तो वो परमिशन दिया गया है आपका देगिंग पटकाई हाथी रिजर्व में, जो आपका असम में पड़ता है, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सी एस I R ने किसानों को आपूर्ति श्रृंखला और माल परिवहन प्रबंध प्रणाली से जोड़ने के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया है? उस एप्लीकेशन का नाम बताना है ताकि किसान को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। मान लो यूरिया आ, लेने में हर एक चीज जो है वो टाइम पर मिल पाए, ठीक है। इसीलिए जो है वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम को स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है। किस एप्लीकेशन के माध्यम से वो मैनेजमेंट पूरा जो है वो देख पाएगा, तो उस एप्लीकेशन का नाम है आपका किसान सभा एप्लीकेशन, ऑप्शन नंबर आपका डी बी। अगला प्रश्न हमारे सामने एक पुस्तक है, पुस्तक का नाम क्या है? Shivaji in South Block the unwritten history of a proud people, यह किताब का नाम है। यह किताब जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है यह आप सभी को बताना है। निम्नलिखित में से किसने दक्षिण ब्लॉक में Shivaji the unwritten history of the proud people पुस्तक लिखी है? तो उनका नाम है गिरीश कुबेर, ऑप्शन नंबर आपका डी, ये आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्न बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन बोल रहा है निकेई एशिया प्राइज दो हज़ार बीस का ये पुरस्कार जो है वो किसे दिया गया है, किस चीज के लिए? क्लीनिंग वाटर टेक्नोलॉजी के लिए। और ये अवार्ड दिया गया है, ये पुरस्कार दिया गया है आपका टी प्रदीप को। आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे, जो इंसान आपको दिखाई दे रहा है ना, यही है आपके टी प्रदीप, जिनको अवार्ड दिया गया है दो हज़ार बीस का निकेई एशिया प्राइज, किस चीज के लिए? क्लीन वाटर टेक्नोलॉजी के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, और ये क्वेश्चन तो सोशल मीडिया में आग की तरफ फैल चुका है, सभी जानते हैं इसका आंसर। क्वेश्चन बोल रहा है किस टीवी, कौन सा टीवी धारावाहिक है यानी सीरियल है जिन्होंने विश्व स्तर पर यानी वर्ल्ड वाइड पर सबसे ज्यादा देखे जाने वाला मनोरंजन कार्यक्रम बनाने का विश्व रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किया है।
वो कौन सा टेलीविजन का सीरियल है? तो अभी आप सभी को लॉकडाउन में रामायण कुछ दिन पहले दिखाया जा रहा था, जो अभी खत्म हो गया है और खत्म होने के बाद श्री कृष्णा स्टार्ट किया गया है। तो यह रिकॉर्ड रामायण ने अपने नाम किया है। एक डाटा में यह बताया गया है, बताया नहीं गया है, यह पूरा हंड्रेड परसेंट सच्चाई है कि सोलह अप्रैल को, यानी सोलह अप्रैल को रामायण ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। कहने का मतलब है उस दिन साढ़े सात करोड़ लोग, यानी साढ़े सात करोड़ लोग ने रामायण जो है वो देखा है। इसके अगल बगल भी कोई रिकॉर्ड नहीं है, पांच करोड़ भी आज तक कोई सीरियल टीवी पर नहीं देखा गया। तो इकलौता रामायण है जिन्होंने अपने नाम रिकॉर्ड किया है कि एक पहला सीरियल बन चुका है जिनको लोग ने, जिसे लोग ने एक दिन में साढ़े सात करोड़ लोगों ने देखा है। और साथ साथ एक रिकॉर्ड और बना है, D D D D national, D D national भी एक दिन में सबसे ज्यादा लोगों के द्वारा देखा गया चैनल है। याद रखिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये वाला। अगला प्रश्न हमारे सामने, कौन सा राज्य है जो वहां के राज्य के लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा प्रीमियम प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है? और वो राज्य है आपका महाराष्ट्र। क्योंकि अब इसके पीछे रीजन क्या है, कारण क्या है भैया? एक्चुअल आप सभी को पता है कोविड नाइनटीन पैंडेमिक यानी कोरोना वायरस जो महा महामारी भारत में फैला हुआ है, इससे सबसे ज्यादा संक्रमित राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र है। आप सभी को पता है मुंबई जो राजधानी है महाराष्ट्र का, सबसे ज्यादा। वहां की सरकार ने फैसला किया है कि महात्मा ज्योतिबा फूले जन आरोग्य योजना के तहत वहां के सारे लोगों को जो है वो मुफ्त बीमा प्रीमियम योजना प्रदान करेगी। योजना का नाम याद रखिएगा ये वाला, ठीक है। और कैपिटल क्या है महाराष्ट्र का? तो वो है आपका मुंबई। अगर बात करें वहां के मुख्यमंत्री कौन है तो आप बोलेंगे उद्धव ठाकरे, और राज्यपाल तो वो है आपके भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राष्ट्र ने यानी किस कंट्री ने सफलता के विकास में कोरोना वायरस एंटीबॉडी को सफलतापूर्वक अलग किया है? यानी यह दावा कर रहा है कि एक एंटीबॉडी, इसको आप सरल भाषा में बोल सकते हो एक वैक्सीन, वैक्सीन से भी एक स्टेप आगे एक दवा बना लिया गया है इजराइल के द्वारा। और यह वैक्सीन ऐसा नहीं है कि बस स्वास्थ्य जो भी लोग सही हैं बस उनके ऊपर यह टीका दिया जाएगा, जो संक्रमित है उनके ऊपर भी दिया जाएगा ताकि वो भी ठीक हो पाए। और जो इजराइल की सरकार है वो हंड्रेड परसेंट बोल रही है। और एक बात मैं आपको बता दूं, आप किस्मत की बात बात बोल सकते हो या कुछ भी बोल सकते हो, तीन साल तीन साल नहीं चार से पांच साल पहले उन्होंने कोरोना वायरस की, आप सभी को पता है ना, को, जो कोविड नाइनटीन है यह एक प्रजाति है, इसके अंदर बहुत सारा वायरस आता है। तो इजराइल की सरकार ने इसके ऊपर काम करना तीन चार साल पहले से स्टार्ट कर दिया था और अभी उन्होंने ऑफिशियली आकर बोला है कि उन्होंने एक वैक्सीन बोल सकते हो जो इन्होंने बना लिया है। तो एक अच्छी न्यूज हो सकती है हमारे पूरे विश्व भर के लिए, ठीक है। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है कि इजराइल के प्रधानमंत्री का नाम आपको बताना है। अभी तो बहुत चर्चा में है इनके प्रधानमंत्री का नाम, तो आप सभी को पता होगा। तो इजराइल के प्रधानमंत्री का नाम, वहां का मुद्रा और वहां का राजधानी, यह तीन चीज आपको इजराइल के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारतीय अमेरिकी एक नागरिक है जिनका नाम है अशोक माइकल पिंटो, जिनको अमेरिकी प्रतिनिधि के रूप में नामित किया गया है, यानी नॉमिनेटेड किया गया है, जो निम्नलिखित में से किस संस्थान के लिए इनको नामित किया गया है? तो वो संस्थान है आपका I B R D, option number A, the International Bank for Reconstruction and Development. इसका फुल फॉर्म एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ चौवालीस में और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वो है आपका वॉशिंगटन डी सी, जो अमेरिका में पड़ता है। अगला प्रश्न हमारे सामने, दो हज़ार इक्कीस के राष्ट्रमंडल युवा खेल यानी दो हज़ार इक्कीस का कॉमनवेल्थ यूथ गेम को किस वर्ष के लिए स्थगित यानी पोस्टपोन्ड कर दिया गया है? तो जो दो हज़ार इक्कीस में कॉमनवेल्थ गेम होने वाला था ना, इसको पोस्टपोन्ड कर दिया गया है दो हज़ार तेईस के लिए। ऐसा क्यों भैया? कोविड नाइनटीन तो खत्म भी हो सकता है दो हज़ार इक्कीस से पहले, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन इस खेल से जो है टोक्यो में जो ओलंपिक होने वाला है ना, उसको भी पोस्टपोन्ड कर दिया गया है दो हज़ार इक्कीस में। और इसके डेट से इसके डेट से ओलंपिक का डेट जो है वो टक्कर खा रहा था, इसके वजह से इसका डेट को आगे बढ़ा दिया गया है और इसका मतलब अब इसको पोस्टपोन्ड कर दिया गया है, स्थगित कर दिया गया है दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कब का, सात मई का, और इसका पूरा का पूरा पीडीएफ मिल जाएगा शाम को छह बजे मैथ के लाजवाब क्लास के साथ आप सभी के साथ मिलूंगा, जो आपका लाइव होता है, पांचवा क्लास होगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ हमेशा की तरह अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।